हाय गाइस, क्या हाल है आप सब? क्या चुका हूँ एक बहुत शानदार तड़कती भड़कती सी वीडियो में। मेरा नाम है आर्यन और आज हम बात करने वाले हैं Hyundai i20 के बारे में। तो गाइस, ये जो आप पर्टिकुलर कार देख रहे हैं Hyundai i20 का बेस वेरिएंट यानी मैग्ना वेरिएंट है। तो आज इसके इंटीरियर एक्सटीरियर फीचर्स से बात करने वाले हैं कि क्या कुछ आपको ये प्रोवाइड करती है फीचर वाइज कार। तो गाइस, सबसे पहले मैं आपको इस कार की फ्रंट लुक दिखा रहा हूँ। ये कुछ आपको फ्रंट लुक i20 में देखने को मिलती है। गाइस, बात करता हूँ इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की, तो आपको 1.2 litre four cylinder natural aspirated petrol engine आपको इस कार में देखने को मिलता है, जो जनरेट करता है 82 bhp की पावर और 114 Nm का टॉर्क। तो गाइस, ये कुछ आपको इसमें इंसुलेशन वगैरह भी देखने को नहीं मिलती है हुड में। सो गाइज़, अब बात करते हैं फ्रंट में आपको क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं इसमें। तो आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग में ग्रिल मिल जाती है जो बहुत ही शानदार लगती है Hyundai लोगों के साथ में। इसकी हेडलैम्प्स की बात करूँ तो आप halogen headlamps with turn indicators और नीचे आपको इसमें एलईडी डीआरएल्स भी देखने को मिल जाते हैं बेस वेरिएंट से ही। और गाइज, मैं फ्रंट में बता दूं तो आपको ब्लैक कलर की ये स्किड प्लेट भी देखने को मिलती है जो यहाँ पे शा-, काफ़ी शानदार लगती है। तो गाइज, फ्रंट लुक इस कार का काफ़ी शानदार स्पोर्टी लुक आपको देखने को मिल रहा है इस i20 base model से ही, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो गाइज, चलते हैं इसकी साइड प्रोफाइल पे। तो आप बात करते हैं कि साइड प्रोफाइल में आपको क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे बॉडी कलर डोर हैंडल्स आपको देखने को मिल जाते हैं और यहीं पे आपको बॉडी कलर डी ORVMs आपको देखने को मिल जाते हैं इस कार में। फेंडर पे आपको इसका टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। बात करूँ इसके टायर्स की तो आपको आर फिफ्टीन, फिफ्टीन इंच के आपको इसमें टायर्स देखने को मिल जाते हैं with wheel covers. So guys, ये हुई कुछ साइड प्रोफाइल की बात। चलते हैं इस कार के बैक में, यानी बैक प्रोफाइल में बात करते हैं कि बैक प्रोफाइल कैसी है इस कार की। तो बहुत ही शानदार आपको बैक प्रोफाइल इस कार की देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लुक आपको इस कार का देखने को मिलता है। तो गाइज़, आपको मैं दिखा रहा हूँ इस कार की कंप्लीट बैक प्रोफाइल। यहाँ पे आपको ब्लैक इंसर्ट्स जो देखने को मिलते हैं वो इस कार को काफ़ी अच्छा बनाते हैं। गाइज़, बात करूँ यहाँ पे क्या कुछ मिलता है आपको बैक प्रोफाइल में। सो गाइज़, सबसे पहले मैं आपको इसके टेल लैम्प्स दिखा देता हूँ। ये आपको हेलोजन टेल लैम्प्स इस कार में देखने को मिल जाती है i20 में। नीचे आपको मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक पार्किंग सेंसर ये मिलता है और एक यहाँ पे ये पार्किंग सेंसर मिलता है। तो दो रियर पार्किंग सेंसर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। i20 की बैजिंग देखने को मिल जाती है। ऊपर मैं बात करूँ तो आपको एक पावर एंटीना देखने को मिल जाता है रूफ में। इसमें आपको हाई स्टॉप माउंट लैम्प देखने को मिल जाता है। यहाँ पे रियर वाइपर डिफॉगर जैसा कोई ऑप्शन नहीं मिलता है। Hyundai का लोगो मिल जाता है सेंटर में बूट के ऊपर। और यहाँ पे नीचे बात करूँ तो मैं आपको ऐसा कुछ लुक देखने को मिलता है। 170 एम एम की आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है जो काफ़ी अच्छी है एक हैचबैक के हिसाब से मैं अगर बताऊँ आपसे तो। सो गाइज़, ये तो बात करी हमने इस i20 base model Magna model के एक्सटीरियर से। अब चलते हैं कार के इंटीरियर में बात करते हैं कि इंटीरियर में क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं। तो सबसे पहले ड्राइवर साइड डोर की मैं बात करना चाहूँगा। तो गाइज़, आपको यहाँ पे एक कंप्लीट ब्लैक डोर देखने को मिलता है इस कार में। तो गाइज़, यहाँ पे इसमें मैं बात करूँ क्या कुछ मिलता है आपको, तो चारों पावर विंडोज़ देखने को मिल जाती है आपको। यहाँ पे लॉक अनलॉक का बटन देखने को मिल जाता है और यहाँ से आप इसके ORVMs भी एडजस्ट कर पाएंगे। तो गाइज़, और मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ तो ये जो डोर अनलॉक्स पे ये जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, प्रीमियम लुक देती है कार को। यहाँ पे ये हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। नीचे मैं बात करूँ तो बोतल होल्डर का स्पेस आपको दिया गया है और कुछ पॉकेट स्पेस आपको दिया गया है। पॉकेट स्पेस थोड़ा कम दिया गया है इस कार में ड्राइवर साइड डोर में। बात करूँ इसकी सीट्स की गाइज़ यहाँ पे तो आपको दोनों ही एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं इस कार में। तो ड्राइवर साइड सीट आपको कोई भी हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। और गाइज़ जैसा कि मैंने बताया आपको एडजस्टेबल ही हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं इसमें फ्रंट में। तो गाइज़ ये हुई यहाँ पे सीटिंग की बात। सीटिंग कंफर्ट की बात करूँ तो कुशनिंग भी आपको इस कार की काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। कंफर्टेबल ज़रूर रहेंगे आप इसको ड्राइव करते हुए। गाइज़ बैठता हूँ इस कार के इंटीरियर में और बात करते हैं कि इंटीरियर में क्या कुछ आपको दिया गया है। तो गाइज़ मैं आ चुका हूँ इंटीरियर में और गाइज़ ये कुछ आपको लुक दिया गया है यहाँ पे इंटीरियर में। स्टीयरिंग व्हील की मैं अगर बात करूँ यहाँ पे तो ऐसा कुछ प्रीमियम स्टीयरिंग व्हील आपको फील होता है। ये काफ़ी बात करूँ लेफ़्ट साइड तो आपको यहाँ पे स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट जैसे फीचर्स। राइट साइड में आपको एमआईडी सेट करने के कंट्रोल मिल जाएंगे, यहाँ पे रीसेट ट्रिप वगैरह आप सेट कर सकते हैं। सेंटर में Hyundai का लोगो देखने को मिल जाता है आपको इसमें। और गाइज़ ये स्टीयरिंग व्हील बिल्कुल सर्कल में है। एमआईडी की बात करूँ तो एनालॉग एमआईडी आपको देखने को मिल जाएगी। लेफ्ट साइड में आरपीएम मीटर मिल जाएगा, राइट साइड में स्पीडोमीटर आपको देखने को मिल जाएगा इस कार में। और गाइज़ मैं अगर राइट साइड में बात करूँ तो आपको यहाँ पे काफ़ी शानदार लुक के साथ में एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, जो काफ़ी अच्छा लुक इंटीरियर के डैशबोर्ड को देते हैं। तो गाइज़ ये हुई यहाँ पे इस साइड इंटीरियर की बात। यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगा इस कार में आपको चार स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम में और दो ट्वीटर आपको इसमें मिल जाते हैं। तो गाइज़ ये जो आप लुक देख रहे हैं इंटीरियर डैशबोर्ड में, ये जो काफ़ी एग्रेसिव शानदार स्पोर्टी लुक देखने को मिल रहा है आपको, ये काफ़ी पसंद आया मेरे को पर्सनली। मैं अगर आपसे बताऊँ, आपको यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम सिंपल देखने को मिल जाए, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे फीचर्स, रेडियो जैसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं इसमें। फिजिकल बटन्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ आपको दोनों एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, सेंटर में पार्किंग लाइट देखने को मिल जाती है। नीचे मैं अगर बात करूँ आपसे तो यहाँ पे आपको मैनुअल एसी देखने को मिलता है और ये एसी के नॉब्स भी आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील करवाते हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं। नीचे मैं बात करूँ तो 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, यूएसबी पोर्ट मिल जाता है और यहाँ पे कुछ स्पेस रखा गया है जिससे यहाँ पे आप अपना मोबाइल फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पे आपको ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में कार देखने को मिलती है। सिंपल आपको ब्लैक आपको यहाँ पे गियर नॉब देखने को मिलता है। बात करूँ यहाँ पे तो दो कप होल्डर्स आपको देखने को मिल जाते हैं इसमें और कप होल्डर्स के साइड में ही आपको मिल जाता है इसमें हैंड ब्रेक और इस हैंड ब्रेक की टिप आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग में देखने को मिलती है। और मैं आपसे बता दूं Base Model से ही आपको इसमें सेंटर आर्मरेस्ट देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा फीचर हो जाता है लॉन्ग ड्राइव्स में। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये फीचर पर्सनली। इसका स्टोरेज भी आपको देखने को मिलता है, काफ़ी ज़्यादा डिसेंट साइज़ का आपको इसमें स्टोरेज देखने को मिल जाता है। तो गाइस Base Model में ही आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर्स इस i20 में देखने को मिल रहे हैं, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। बात करूँ इसके ग्लव बॉक्स के साइज़ की तो ग्लव बॉक्स को ओपन करता हूँ मैं और ग्लव बॉक्स का साइज़ भी आप जैसा कि देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा डिसेंट साइज़ का आपको देखने को मिल जाता है।
और गाइज मैं बात करूँ इसमें इंटीरियर फीचर्स की, तो यहाँ पे I R V M की मैं बात करूँ इसके, तो आपको day night rear view mirror इसमें देखने को मिल जाता है मैनुअल। और गाइज मैं अगर इसके सनवाइज़र्स की बात करूँ तो ड्राइवर साइड आपको इसमें सिर्फ एक टिकट होल्डर देखने को मिलता है, कोई भी वैनिटी मिरर का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है। पैसेंजर साइड बात करूँ तो आपको यहाँ पे ज़रूर एक वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा हो जाता है। और गाइज अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा सेंटर में आपको इसमें लाइट दी गई है, हेलोजन दो लाइट आपको इसमें मिल जाती है। और यहाँ पे मेरा फेवरेट फीचर यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर नीचे आता हुआ जो आपको बेस वेरिएंट से ही मिल जाता है, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है पर्सनली। बहुत ही अच्छा फीचर आपको बेस वेरिएंट से ही दे रहे हैं ये। ग्रैब हैंडल्स की बात करूँ तो आपको को पैसेंजर साइड यहाँ पे आपको फिक्स ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है, वहीं ड्राइवर साइड आपको कोई भी ग्रैब हैंडल देखने को नहीं मिलता। तो गाइज़ ये था, मैंने आपको फ्रंट डैशबोर्ड लुक और फ्रंट में बताया। अब मैं बता दूं आपसे तो मेरी हाइट फाइव फीट इलेवन इंच है। और गाइज़ अब मैं चलने वाला हूँ इसकी रियर सीट पे और बताने वाला हूँ कि अगर फाइव फीट इलेवन इंच का अगर आगे बंदा बैठा है तो वो रियर सीट में जाके उसे कितना कंफर्ट मिल जाता है। यहाँ पैसेंजर साइड भी आपको एक पोर्टल होल्डर का स्पेस, पॉकेट स्पेस डोर में देखने को मिल जाता है, पावर विंडो देखने को मिल जाती है। तो गाइस चलते हैं इसकी रियर सीट पे और बात करते हैं कि रियर सीट में आपको क्या कुछ स्पेस देखने को मिलता है। सो गाइस करता हूँ मैं रियर डोर को ओपन, तो ये भी आपको कंप्लीट ब्लैक डोर देखने को मिल जाता है। इसकी आपको कंप्लीट लुक दिखा देता हूँ, काफ़ी वाइड ओपन होता है ये डोर। बैठता हूँ इसके अंदर और बात करते हैं सीटिंग कंफर्ट की। सो गाइस इस कार में बैठते ही मुझे सबसे पहले सीटिंग कंफर्ट इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, रिलैक्स हुआ मैं यहाँ पे बैठते ही। और लेग रूम मैं आपको दिखा दूँ तो आपको ठीक ठाक सा लेग रूम इसमें देखने को मिल जाता है। अगर सिक्स फीट का बंदा, फाइव फीट इलेवन इंच का बंदा आगे बैठता है तो। थाई सपोर्ट दिखा दूँ कितना अच्छा थाई सपोर्ट आपको इस आई ट्वेंटी में देखने को मिल जाता है। इसलिए ही मैंने बताया कि कंफर्ट इतना अच्छा आपको देखने को मिल जाता है इस कार में। तो गाइज़ बात करूँ यहाँ पे कितने बंदे बैठ सकते हैं इस कार में रियर सीट में, तो गाइज़ यहाँ पे तीन बंदे बड़े ही आराम से, थोड़ा घिच पिच के भी नहीं, काफ़ी ज़्यादा सीटिंग कैपेसिटी दी गई है, बैठ सकते हैं यहाँ पे तीन बंदे। ग्रैब हैंडल आपको फिक्स देखने को मिल जाता है दोनों ही तरफ, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। और गाइज़ अगर मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे रूफ में भी आपको एक हेलोजन लैंप देखने को मिल जाता है इसमें, जो काफ़ी अच्छा फीचर है। और गाइज़ मैं आपको बता दूँ यहाँ पे फ्रंट लुक मैं आपको दिखा देता हूँ डैशबोर्ड की रियर साइड से, तो ये कुछ आपको i20 base model की फ्रंट डैशबोर्ड लुक देखने को मिलती है रियर सीट से, जो काफ़ी अच्छा अपीलिंग लुक देखने को मिलता है आपको इसमें। गाइज़ बात करूँ रियर सीट में आपको और क्या फीचर्स मिलते हैं, तो आपको यहाँ पे फिक्स्ड हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। रियर सीट में दो हेडरेस्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। और गाइज़ अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ Base Model i20 का बहुत ही अच्छा फीचर जो हर कार को देना चाहिए, वो है रियर एसी वेंट्स। तो गाइज़ आपको रियर एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, नीचे आपको एक यूएसबी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे छोटा सा बम्प भी देखने को मिल जाता है। तो गाइज़ मैंने आपको दिखाई यहाँ पे इंटीरियर की फ्रंट और बैक सीट पे आपको क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं। चलते हैं इस कार के बूट की तरफ और देखते हैं कि बूट में आपको क्या कुछ स्पेस दिया गया है। तो गाइज़ करते हैं इसके बूट को ओपन, तो यहीं से आप इसका बूट को एक्सेस कर सकते हैं। ऐसा कुछ बूट ओपन हो जाता है इसका यहाँ पे।
तो गाइज़ इसमें आपको कोई भी रियर पार्सल ट्रे का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। 311 लीटर्स का आपको इसमें बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, जो है एक हैचबैक के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। गाइज़ इसमें आपको कोई भी बूट लैम्प देखने का ऑप्शन नहीं मिलता है। बात करता हूँ इसके स्पेयर व्हील की गाइज़, तो यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील की स्पेसिफिकेशन मैं आपको दिखाऊँ तो one eighty five seventy R fourteen fourteen inch के आपको इसमें स्पेयर व्हील का टायर देखने को मिल जाता है। तो गाइज़ ये हुई यहाँ पे बूट की भी बात। ये कुछ आपको लुक देखने को मिल जाता है बूट से मैं आपको दिखा दूँ। तो गाइज़ बूट की हमने बात करी, मैं करता हूँ इसके बूट को बंद। और बात करूँ मैं अगर यहाँ पे इस Base Model की, तो गाइज़ अगर आप एक प्लान कर रहे हैं कार प्रीमियम हैचबैक आप एक प्लान कर रहे हैं और आपका बजट सात लाख, साढ़े सात लाख, आठ लाख रुपए तक का है, तो आप ज़रूर इस i twenty petrol base variant यानी मैग्ना वेरिएंट के लिए ज़रूर जा सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर देखने को मिल जाते हैं। फीचर रिच कार आपको देखने को मिलती है ये i20 Base Model, जो आपके लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है। तो गाइस कैसे लगती है आपको ये कार, comment सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।